नमस्कार नमस्कार मित्रों, pankaj prakriti के इस संस्करण में आपका स्वागत है। आज हम मिट्टी पे चर्चा करेंगे। हमारी चर्चा के मुख्य बिंदु इस प्रकार रहेंगे। अच्छी मिट्टी क्या होती है, क्या वजह है कि हमारे खेतों की मिट्टी खराब हो रही है, प्लोसोल क्या होता है, मिट्टी में रहने वाले जीव कैसे पेड़ पौधों की मदद करते हैं, मिट्टी की उर्वरकता हम वापस कैसे लेके आएंगे। हम सब जानते हैं पेड़ पौधों को बड़ा होने के लिए अच्छी मिट्टी की आवश्यकता होती है। एक अच्छी मिट्टी में पच्चीस प्रतिशत पानी, पच्चीस प्रतिशत हवा, पैंतालीस प्रतिशत खनिज तत्व और पाँच प्रतिशत ह्यूमस रहता है। पेड़ पौधे इन सब का उपयोग करते हैं और बड़े होते हैं। कुछ समय तक खेती करने के पश्चात मिट्टी में खनिज की कमी हो जाती है। उसे पूरा करने के लिए हम खेत में खाद डालते हैं। पहले यह खाद पत्तों को सड़ाकर मवेशियों के मलमूत्र आदि से बनाई जाती थी, परंतु औद्योगिक क्रांति के बाद हमने कृत्रिम खाद यानी आर्टिफिशियल खाद बनाना सीख लिया। किसानों को यह खाद बहुत पसंद आई और उन्होंने इसका खूब उपयोग किया। धीरे धीरे इसका उपयोग इतना बढ़ गया कि बिना आर्टिफिशियल खाद की खेती करना अब हमें कठिन लगने लगा है। आज मिट्टी में इतनी अधिक मात्रा में यूरिया, डी ए पी, एन पी के और अन्य रसायन डाले जा रहे हैं कि हमारा भोजन विषाक्त होता जा रहा है। आधुनिक अनुसंधानों से यह पता चलता है कि आर्टिफिशियल खाद के उपयोग के पश्चात मिट्टी के जरूरी जीवन तत्व खत्म होते जा रहे हैं। आज वर्षों के आर्टिफिशियल खाद के उपयोग के पश्चात हमें पता चला है कि इसके उपयोग की वजह से मिट्टी की उर्वरकता भी खत्म होने लगी है और पौधे इसकी वजह से कमज़ोर, बीमार और रोगी होने लगे हैं। आज मिट्टी में मौजूद जीवन तत्व पौधों की रक्षा करने में सक्षम नहीं हो पा रहे हैं। उल्टा पौधों के कमज़ोर होने की वजह से अन्य कीटाणु और जीव पौधों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। मिट्टी के जीवन तत्व को कैसे बचाएं? मिट्टी और पौधे को बचाने के लिए हम क्या करें? हम जानते हैं धरती पर जहाँ भी खुद खेती होती है वहाँ कभी बड़े बड़े जंगल होते थे, बड़े बड़े पेड़ होते थे और वो पेड़ की जड़ें आज भी मिट्टी के नीचे हैं, सड़ी हुई हैं और उनके द्वारा बनाए गए रास्ते ज़मीन के नीचे आज भी उपलब्ध हैं। पर उन तक पहुंचने के लिए ट्रैक्टर और भारी मशीन से ज़मीन की खुदाई और गुड़ाई बंद करनी पड़ेगी। भारी ट्रैक्टरों और मशीनों से ज़मीन की केवल ऊपरी सतह की गुड़ाई हो पाती है पर ट्रैक्टर के वजन की वजह से ज़मीन के नीचे प्लो सोल बन जाता है। जैसे हमारे जूते का सोल सख्त होता है, वैसे ही ज़मीन के नीचे एक सख्त लेयर बन जाती है जिसे पेड़ की कोमल जड़ें भेद नहीं पाती। अब पौधे को अपने जीवन के लिए सारा भोजन, सारा रस धरती की सतह और प्लो सोल के मध्य से ही लेना पड़ता है। लगातार खेती करने के कारण इस बीच की जगह से, यानी प्लो सोल और धरती की सतह के बीच के हिस्से के सारे खनिज पदार्थ खत्म हो चुके हैं। उसे पूरा करने के लिए हमें समय के साथ साथ अधिक उर्वरक का प्रयोग करना पड़ रहा है। पेड़ को अब अपने भोजन के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती। आज मनुष्य पेड़ पौधों की जड़ पर उसको उसके खनिज पदार्थ दे रहा है। पेड़ की हालत उस बच्चे की तरह हो गई है जो केवल खाना खाता है और मोटा होता जाता है। पेड़ पौधे मेहनत न करने की वजह से कमज़ोर पड़ते जा रहे हैं और उस पर कीट और बीमारियां आसानी से लग जाती हैं। इन बीमारियों से बचने के लिए हमें कीटनाशक का प्रयोग करना पड़ता है। अब वस्तुतः यह हो रहा है कि पेड़ पौधे कमज़ोर होते जा रहे हैं और कीट अपने को जीवित रखने के लिए अधिक शक्तिशाली बनते जा रहे हैं। यह एक दुष्चक्र की तरह है और यह चक्र को हमें तोड़ना पड़ेगा। इस दुष्चक्र को तोड़ने के लिए हम क्या करें? हम ऐसा क्या करें कि हमारी मिट्टी, हमारी धरती फिर से पहले जैसी उर्वरा हो जाए? आश्चर्यजनक रूप से इसका उत्तर बहुत सरल है। आइए पहले मिट्टी और पौधे के रिश्ते को समझते हैं। धरती पर मौजूद अन्य प्राणियों की तरह ही पौधे भी अकेले बड़े नहीं होते। पौधे मिट्टी में मौजूद bacteria, फंगस और पुराने पेड़ों की जड़ों के साथ एक बेहतरीन रिश्ता बनाकर रखते हैं। अगर भारी मशीनों से खेती ना करके छोटे औजारों से गुड़ाई करें तो प्लो सोल नहीं बनता। ऐसे में पौधे की जड़ें पुराने पेड़ों की जड़ों के रास्तों को पकड़कर दूर तक अपने लिए आराम से पानी और खनिज ढूंढकर ला पाएंगी। bacteria, फंगस और पौधों के मध्य एक खूबसूरत रिश्ता है। bacteria और फंगस पौधे को कुछ देते हैं और बदले में पौधा उनके जीवन की रक्षा करता है। bacteria और फंगी खनिज पदार्थों को सरल अपव्ययों में तोड़ते हैं, जिससे पेड़ पौधे उन्हें आसानी से अवशोषित कर लें। बदले में पेड़ पौधे उनके जीवन के लिए शुगर और ग्लूकोज उपलब्ध कराते हैं। आइए पहले हम bacteria, राइजोबैक्टीरिया जो पेड़ पौधों की जड़ों के पास रहते हैं, उनकी चर्चा कर लेते हैं।
पेड़ पौधों के साथ एक समस्या है, उनकी जड़ें बहुत दूर तक नहीं जा पाती, उनकी पहुंच बहुत सीमित है। वो केवल चार से सात प्रतिशत मिट्टी का ही उपयोग कर पाते हैं। अगर पेड़ की जड़ों को की जड़ों को सही वातावरण नहीं मिलता तो जड़ें तीन हफ्ते में मर जाती हैं। अगर उन्हें सही वातावरण मिल जाए तो एक खूबसूरत रिश्ते की शुरुआत होती है। पौधे की जड़ के आसपास के क्षेत्र को राइजोस्फीयर कहते हैं। यहाँ पर मौजूद bacteria दो कार्य करते हैं। एक, खनिज पदार्थ को पौधों के उपयोग के लायक बनाते हैं, साथ ही साथ पौधे की जड़ों के आसपास एक कवच बना देते हैं जिससे पेड़ पौधों को नुकसान पहुंचाने वाले दूसरे हानिकारक bacteria नुकसान न पहुंचा पाए। यह bacteria एक स्थान से दूसरे स्थान पर नहीं जा सकते, तो पेड़ इनके जीवन को सुरक्षित रखने के लिए उन्हें शुगर और ग्लूकोज प्रदान करते हैं। यानी यह राइजोस्फीयर में रहने वाले bacteria पेड़ के जड़ों के पास एक सुरक्षा कवच बना देते हैं, पर ये bacteria कहीं जाने आने में सक्षम नहीं होने की वजह से पेड़ पौधे उनके लिए शुगर और ग्लूकोज अपनी जड़ों के माध्यम से सिक्रीट करते हैं, निकालते हैं, जिन्हें खाकर ये bacteria जीवित रह पाते हैं। पौधों का जो दूसरा मित्र होता है उसका नाम हम माइक्रोबियल फंगी के रूप में जानते हैं। पेड़ पौधों की जड़ें काफ़ी छोटी होती हैं और वो दूर से पानी तथा खनिज पदार्थ लाने में सक्षम नहीं होती। यह कार्य bacteria भी नहीं कर पाते क्योंकि वो जड़ों के पास में मौजूद रहते हैं और चल फिर भी नहीं पाते। अब यहाँ पर उनकी सहायता के लिए माइक्रोबियल फफूंद या फंगस आती है। आज हमारे खेतों में आर्टिफिशियल खाद डालने के कारण माइक्रोबियल फंगी नहीं पाई जाती, पर जंगल में पेड़ पौधों को दूर से खनिज और पानी लाकर देने का कार्य यही माइक्रोबियल फंगी करती है। माइक्रोबियल फंगी पेड़ और पौधों का संबंध हमेशा से ही रहा है, पर आज दुखद है कि हमने कीटनाशक और रासायनिक खाद डाल डालकर अपने खेतों से इन्हें खत्म कर दिया है। पेड़ पौधों की जड़ें औसतन शून्य दशमलव दो मिलीमीटर मोटी होती हैं, यानी मनुष्य के बाल के बराबर। यह जड़ें मिट्टी के कणों के मध्य बहुत दूर तक नहीं जा पाती, पर माइक्रोबियल फंगी बहुत बारीक होती हैं, दो से तीन माइक्रोन मोटी होती हैं और उन जगहों पर भी जा सकती हैं जहां पौधे की जड़ें नहीं पहुंच पाती। यह इतने महीन होते हैं कि एक चम्मच मिट्टी में एक किलोमीटर तक लंबा माइक्रोबियल फंगी पाया जा सकता है। यह जड़ों के मुकाबले पेड़ों को, पौधों को सात गुना अधिक पानी पहुंचाते हैं और बदले में फंगी को पेड़ पौधों से ग्लूकोज और शुगर मिलता है। इस प्रकार हम देखते हैं पौधे, माइक्रोजियल फंगी और bacteria एक बेहतरीन रिश्ता बना के रखते हैं। पौधे और मिट्टी के जीवों के मध्य यह सुंदर रिश्ता बनने के लिए ज़रूरी है कि मिट्टी में मृदा की मात्रा सही हो। प्रकृति ने इसके लिए भी इंतजाम किया हुआ है। मिट्टी में मृदा पेड़ के टूटे पत्तों, मृत जानवरों और जीवों के सड़ने से बनती हैं। इस पदार्थों को मिट्टी में रहने वाले bacteria तथा अन्य जीव मृदा में परिवर्तित कर देते हैं। मृदा मिट्टी की बैटरी की तरह है। जिस मिट्टी में मृदा नहीं होगी वो मिट्टी जीवन युक्त नहीं होगी, वो मिट्टी उपजाऊ नहीं होगी। इसके लिए केचुए भी मिट्टी की मदद करते हैं और इन मृत पत्तों, जानवरों को मिट्टी के अंदर ले जाते हैं, जिन्हें वो खाते हैं और अन्य जीवाणुओं के साथ मिलकर उसको मृदा में परिवर्तित कर देते हैं। आखिर में प्रश्न, हम मिट्टी की गुणवत्ता को कैसे बढ़ाएं? उत्तर प्रकृति की तरह ही सरल है। पेड़ और पौधे अपने आप ही मिट्टी की गुणवत्ता बढ़ाते हैं और यह संभव होता है पेड़, bacteria, फंगी और केचुओं के आपसी सामंजस्य के द्वारा। इस तस्वीर में हम देख सकते हैं एक पौधा जिसके एक तरफ प्राकृतिक सामंजस्य में काम हो रहा है और दूसरी तरफ आर्टिफिशियल का आर्टिफिशियल खाद का इस्तेमाल हो रहा है। तो याद रखें, अधिक से अधिक पेड़ लगाएं, जैविक खाद का प्रयोग करें और भारी मशीनों से परहेज करें। इससे आपकी मिट्टी जीवित रहेगी और आने वाली पीढ़ी भी। Happy farming.